नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करेंगे कॉलर ब्लाउज के बारे में। हमारे पास आप लोगों के बहुत सारे कमेंट और फ़ोन आते हैं कि अगर हमारा चेस्ट 30 या 32 है तो हमें शोल्डर और आर्मो कितना लेना है। तो आज हम 30 से 50 इंच तक का आप लोगों को जानकारी देंगे। आपको ये वीडियो शुरू से अंत तक देखना है तो ही आपको समझ में आएगा। तो चलिए समय न गंवाते हुए शुरू करते हैं। चेस्ट 30 इंच का है तो शोल्डर आपको साढ़े ग्यारह इंच रखना है, आर्महोल रखना है साढ़े पाँच इंच। अगर आपका चेस्ट बत्तीस इंच का है तो शोल्डर आपको साढ़े बारह इंच रखना है, आर्महोल रखना है छः इंच। अगर आपका चेस्ट चौंतीस इंच का है तो शोल्डर आपको साढ़े तेरह इंच रखना है, आर्महोल रखना है साढ़े छः इंच। अगर आपका चेस्ट छत्तीस इंच का है तो शोल्डर आपको रखना है साढ़े चौदह इंच, आर्महोल सात इंच। अगर आपका चेस्ट अड़तीस इंच का है तो शोल्डर आपको साढ़े पंद्रह इंच रखना है, आर्महोल साढ़े सात इंच रखना है। अगर आपका चेस्ट चालीस इंच का है तो शोल्डर आपको साढ़े सोलह इंच रखना है, आर्महोल आठ इंच रखना है। अगर आपका चेस्ट बयालीस इंच का है तो आपको शोल्डर साढ़े सत्रह इंच रखना है, आर्महोल साढ़े आठ इंच रखना है। अगर आपका चेस्ट चौवालीस इंच का है तो शोल्डर आपको साढ़े अठारह इंच रखना है, आर्महोल रखना है नौ इंच। अगर आपका चेस्ट छियालीस इंच का है तो शोल्डर साढ़े उन्नीस इंच रखना है, आर्महोल रखना है साढ़े नौ इंच। अगर आपका चेस्ट अड़तालीस इंच का है तो आपको शोल्डर रखना है साढ़े बीस इंच, आर्महोल रखना है दस इंच। अगर आपका चेस्ट पचास इंच का है तो आपको शोल्डर रखना है साढ़े इक्कीस इंच, आर्महोल रखना है साढ़े दस इंच। तो समझे, सीखे, सफल बने। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।